कितने चुनाव हार गए? दो दो लोकसभा चुनाव हारने के बाद भी राहुल गांधी ने धर्म का शॉर्टकट नहीं लिया। निजी हमलों के बाद भी राहुल ने भाषा की शालीनता नहीं छोड़ी है। ना ही उन्होंने राजनीतिक हमलों को मैं मैं में बदला है कि मुझे गाली दी जा रही है, मेरे पिता का अपमान किया गया है, मेरे नाना का अपमान किया गया है, मुझे ये कहा जा रहा है, वो कहा जा रहा है। वे अपनी इस यात्रा में कह रहे हैं कि सारी सरकारी संपत्तियाँ चंद उद्योगपतियों के हवाले की जा रही हैं। मछुआरों के सवाल उठा रहे हैं, किसानों के सवाल उठा रहे हैं, युवाओं के रोजगार की बात कर रहे हैं, आर्थिक मुद्दों पर बात कर रहे हैं और धर्म की राजनीति से देश को आगाह कर रहे हैं।
The live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, द Live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा हजार किलोमीटर का रास्ता तय कर चुकी है। अभी 2000 किलोमीटर और जाना है। 3000 किलोमीटर की यात्रा, 150 दिन का वक्त, और इसमें जिस तरीके का हौसला राहुल गांधी के अंदर दिख रहा है, इसको लेकर अब रवीश कुमार ने भी बड़ी बातें कही हैं। रवीश कुमार का आज हम वो, अ, उनके डिबेट का, उनका जो मेन शो है उसके कुछ क्लिप्स आपको सुनाएँगे। रवीश कुमार ने क्या कुछ राहुल गांधी के बारे में कहा है, पूरा देश हिल गया है सुनकर, और उन्होंने पूरी इस पर तार्किक बातें रखी हैं। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी दो दो लोकसभा चुनाव हार चुके हैं, कांग्रेस हार चुकी है, और बड़े-बड़े राजनीतिक लोग कह रहे हैं कि राहुल गांधी की इस भारत जोड़ो यात्रा से कुछ नहीं होगा, एक वोट नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी राहुल गांधी का हौसला देखिए, राहुल गांधी चल रहे हैं और सीधे लोगों से बातचीत कर रहे हैं, लोगों का मुद्दा उठा रहे हैं और आर्थिक मुद्दों पर बात कर रहे हैं। जबकि आजकल क्या हो रहा है, धार्मिकरण किया जा रहा है। अभी आपको हमने दिखाया था कि रवीश कुमार ने कैसे सवाल खड़े किए कि 10 साल, 10 साल का जब रिपोर्ट कार्ड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मांगा जाएगा तो वो बता देंगे कि हमने मंदिरों पर काम किया, मंदिर बनवाया, ये सब किया है। इसीलिए आर्थिक मुद्दों से हटकर ये सब किया जा रहा है। लेकिन राहुल गांधी आर्थिक मुद्दों को उठा रहे हैं, बेरोजगारों की बात कर रहे हैं, मछुआरों की बात कर रहे हैं, किसानों की बात कर रहे हैं, इन्हीं सब मुद्दों को लेकर चल रहे हैं। तो मैं आपको पहले पहला वीडियो क्लिप जो उनके डिबेट का वो सुनाना चाहता हूं। उन्होंने पहले तो बोला है, मोदी जी पर सवाल उठाया कि धार्मिक राजनीति हो रही है, राजनीति में धर्म को लाकर डाल दिया गया है, लेकिन राहुल गांधी आर्थिक मुद्दों की राजनीति करते हुए अपनी भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं, जबकि बहुत लोग उनको कह रहे हैं कुछ नहीं हासिल होगा, लेकिन फिर भी यात्रा जोर शोर से चल रही है, हजार किलोमीटर तक यात्रा चल गई है। जरा पहला वीडियो क्लिप सुन लीजिए।
कितने चुनाव हार गए? दो दो लोकसभा चुनाव हारने के बाद भी राहुल गांधी ने धर्म का शॉर्टकट नहीं लिया। उन्होंने 3000 किलोमीटर से अधिक की पदयात्रा का लंबा रास्ता चुन लिया, वह भी तब जब तमाम जानकार सवाल उठा रहे हैं कि इस पदयात्रा से राहुल को कुछ नहीं मिलेगा, कांग्रेस को वोट नहीं मिलेगा। यह जानते हुए भी कोई नेता इसी वक्त में पदयात्रा किए जा रहा है।
तो ये साफ तौर पर आपने सुना किस तरीके से, अ, रवीश कुमार ने कहा कि एक नेता जिसके ऊपर इस तरीके के हमले हो रहे हैं, बार-बार ऐसी प्रतिक्रिया की जा रही है, लेकिन फिर भी धर्म का शॉर्टकट नहीं लिया।
जबकि 3000 किलोमीटर की भारत जोड़ो यात्रा शुरू की और लगातार चल रहे हैं। और आगे भी उन्होंने कहा कि ऐसे समय में लोग क्या करते हैं कि कुछ भी हमले राहुल गांधी पे हो रहे हो तो लोग राजनीतिक लोग क्या कहते हैं, व्यक्तिगत तौर पे ले लेते हैं कि मेरे ऊपर ऐसा हुआ, मुझे ऐसा कहा गया, मैं मैं करने लगते हैं, मेरे पिता के बारे में, मेरे नाना के बारे में, मेरी माता के बारे में इस तरह की चीजें की जा रही है। ये सब राहुल ने नहीं किया, भाषा की मर्यादा को बनाए रखा, किसी भी तरीके की हेडलाइंस बनने की कोशिश नहीं की। वो अपना काम कर रहे हैं, मछुआरों से बात कर रहे हैं, किसानों से बात कर रहे हैं, बेरोजगारों से बात कर रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, गले मिल रहे हैं, सबको लेकर साथ चल रहे हैं और 3000 किलोमीटर की यात्रा कर रहे हैं। सुन लीजिए जरा क्या कहा है रवीश कुमार ने।
निजी हमलों के बाद भी राहुल ने भाषा की शालीनता नहीं छोड़ी है। ना ही उन्होंने राजनीतिक हमलों को मैं मैं में बदला है कि मुझे गाली दी जा रही है, मेरे पिता का अपमान किया गया है, मेरे नाना का अपमान किया गया है, मुझे ये कहा जा रहा है, वो कहा जा रहा है। चाहते तो राहुल अपना रोना रो सकते थे, मगर राहुल ने ऐसा नहीं किया।
रवीश कुमार ने आगे भी कहा कि शॉर्टकट की बात जो पहले मैंने आपको बताई वही कर सकते हैं। उनको ज्ञान देने वाले लोग भी होंगे आसपास, कह रहे होंगे कि आप भी देवी देवताओं की फोटो लगाने की बात कर दीजिए, धर्म का शॉर्टकट ले लीजिए, आप ये कह दीजिए कि सरस्वती मां की फोटो हर किताब में होनी चाहिए, इससे विद्या माता आपको बहुत आएँगी, ये सब चीजें कह सकते हैं, हेडलाइंस बन सकते हैं और सारा मीडिया जो अब मेन स्ट्रीम मीडिया जो भारत जोड़ो यात्रा नहीं दिखा रहा वो सारा फोकस कर देगा, सब कुछ हो जाएगा। लेकिन फिर भी राहुल गांधी ने आसान रास्ता नहीं चुना है, राहुल गांधी ने कठिन रास्ता चुना है जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक जा रहा है, जो 3000 किलोमीटर की पैदल यात्रा है जिसमें पांव में छाले पड़ जा रहे हैं। रोजाना 25 से 30 किलोमीटर चलना आसान नहीं होता और एक दिन का यह फलसफा नहीं है, यह पूरे 150 दिन तक चलना है। मतलब भारत को पूरे जोड़ने की बात की जा रही है। तो राहुल गांधी ने आसान रास्ता नहीं चुना है जो राहुल गांधी ने चुना है। ये देखिए क्या कहा है रवीश कुमार ने, यह भी जरा आप सुन लीजिए।
कह सकते हैं कि भारत में जो भी किताब और कॉपी छपेगी उसके कवर पर केवल सरस्वती जी की तस्वीर होगी ताकि सबको विद्या मिले। अगर राहुल गांधी बाकी नेताओं की तरह यह सब करते तो जिस अखबार में उनकी पदयात्रा की खबर तक नहीं छपती है, जिस चैनल में उसे कवर तक नहीं किया जाता है, वहां भी हेडलाइन बन जाते। लेकिन छपने और दिखने का मोह छोड़कर, आसान तरीका छोड़कर राहुल गांधी ने इसी दौर में एक मुश्किल रास्ता चुना है। वे अपने
तो आपने देखा एक तरफ कौन लोग हैं, एक तरफ वो लोग हैं जो धर्म की राजनीति कर रहे हैं, धर्म की सियासत कर रहे हैं, और दूसरी तरफ कौन लोग हैं, दूसरी तरफ वो लोग हैं जो जनता के आर्थिक मुद्दों की बात कर रहे हैं। कल ही हमने आपको बताया था, कल हमने आपको सुनाया किसने रवीश कुमार ने सवाल खड़ा किया कि ये जो अब दो साल बचे, इन दो सालों में धार्मिक कार्य खूब किए जाएँगे और फिर ये लोगों के मन में बैठाया दिया जाएगा कि मोदी की वजह से देखिए महाकाल का दरबार जो है सज गया है, मोदी की वजह से काशी विश्वनाथ सज गया है, मोदी और योगी की बदौलत अयोध्या सज गई है। ये सब चीजें महिमामंडित की जाएँगी और इसी सब पे वोट की सियासत की जाएगी। एक तरफ धर्म पर राजनीति करने वाले लोग हैं और दूसरी तरफ कर्म पर राजनीति करने वाले लोग हैं जो कर्म करना चाह रहे हैं, जो ये कह रहे हैं कि हम पैदल चलेंगे, हम भारत जोड़ो, भारत को जोड़ेंगे, जो नफरत की राजनीति हो रही है वो नफरत की राजनीति को खत्म करेंगे, हम सब लोग साथ मिलकर आएँगे, वो किया जा रहा है। लेकिन आप समझिए दूसरी तरफ कौन से लोग हैं। तो आप रवीश कुमार ने आगे भी कुछ कहा है, वो भी मैं आपको बताता हूं।
उन्होंने यह भी कहा कि कुछ लोग हैं जो उद्योगपतियों को फायदा पहुँचा रहे हैं, किसानों, बेरोजगारों और नौजवानों की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो राहुल गांधी इन्हीं लोगों की बात कर रहे हैं, इन्हीं लोगों के सहारे आगे बढ़ रहे हैं और यही लोग उनका साथ दे रहे हैं। जरा सुन लीजिए क्या कुछ कहा है रवीश कुमार ने, आ, किस तरीके से जो उद्योगपतियों के साथ उनके बारे और इधर राहुल गांधी के बारे में सुन लीजिए।
वे अपनी इस यात्रा में कह रहे हैं कि सारी सरकारी संपत्तियाँ चंद उद्योगपतियों के हवाले की जा रही हैं। मछुआरों के सवाल उठा रहे हैं, किसानों के सवाल उठा रहे हैं, युवाओं के रोजगार की बात कर रहे हैं, आर्थिक मुद्दों पर बात कर रहे हैं और धर्म की राजनीति से देश को आगाह कर रहे हैं। धर्म की राजनीति से देश ही नहीं टूट रहा, राजनीति भी टूटकर बिखरती जा रही है। इसी समय में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजनीति को धार्मिक उत्सव में बदल दिया है, जिसका जवाब खोजने में केजरीवाल भी उनकी भाषा बोलने लगे हैं, राहुल ने अपनी भाषा को बचाकर रखा है। हार।
तो सुन लिया आपने किस तरीके से रवीश कुमार ने कहा, एक तरफ धर्म की राजनीति करने वाले राजनीति का धार्मिकरण कर दिया गया, यह भी कहा जा रहा है, और दूसरी तरफ राहुल गांधी हैं जो अपनी भाषा शैली को बचाए हुए हैं। मतलब एक तरफ है केजरीवाल भी उन्हीं की भाषा शैली पर चल रहे हैं। केजरीवाल की भाषा आपने सुनी किस तरीके की है, लक्ष्मी गणेश की फोटो लगाने की बात नोटों में कही जा रही है, इस तरीके की सियासत को एक नया आयाम देने की कोशिश हो रही है, लेकिन राहुल गांधी ने अपनी भाषा शैली को बचा के रखा है। वो सिर्फ और सिर्फ आर्थिक मुद्दों पर बात करें, सरकार का जो काम होता है रोटी कपड़ा और मकान, उसी पर बात राहुल गांधी इस वक्त कर रहे हैं। राहुल गांधी और किस किन और, और किसी भी मुद्दे पर बात नहीं कर रहे, लेकिन सियासत कहां ले जा रही है, धर्म की राजनीति हो रही है, फलाना ढिमकाना की बातें हो रही है, काम की बात कहीं नहीं है। लेकिन राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में सिर्फ काम की बात हो रही है। बेरोजगारी जिससे युवा परेशान, महँगाई जिससे आम जनता परेशान, आप देखिए उसके बाद किसान, एमएसपी लागू नहीं हो रही है, स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश के बारे में कोई बातचीत नहीं हो रही है, किसान परेशान, किसानों के बारे में बात, मछुआरों की कई सारी समस्याएँ उनके बारे में बात, महिलाएँ जो गैस सिलेंडर जिनको दे दिया गया मुफ्त में, अब वो गैस सिलेंडर नहीं भरवा पा रही, वो भी परेशान है, उनकी गृहस्थी गड़बड़ रही है, ग्यारह सौ रुपए का सिलेंडर कौन भरवाने जाएगा। तो ये सब जो समस्याएँ हैं उन समस्याओं को उठाया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात जो नफरत फैलाई जा रही है धर्म के नाम पर, जो ये धर्म की सियासत करने की बात होती है और उसके बाद उसमें नफरत भर दी जाती है, इस पर भी राहुल गांधी कटाक्ष कर रहे हैं। तो ये अब आप समझिए कि जो यात्रा चल रही है इसको लेकर अब सीधे सीधे स्थितियाँ निकलकर सामने आ रही। लोग लिख भी रहे हैं, अंकित मौर्य हैं जिन्होंने ये पूरा वीडियो ट्वीट किया है, उन्होंने लिखा कि राहुल गांधी भले ही चुनाव हार रहे हों, लेकिन उन्होंने कभी अपनी नैतिकता समझौता नहीं किया और गंदी सांप्रदायिक राजनीति में नहीं आए रवीश कुमार। राहुल गांधी गुणवत्ता, नैतिक राजनीति, उनकी पदयात्रा और रवीश कुमार द्वारा बहुत कुछ जो है इस पर शानदार कवरेज देखिए। ये, ये वीडियो शेयर किया गया, शेयर किया जा रहा है। अंकित मयंक ने आगे भी लिखा कि to add the my surprise Ravish Kumar did not spare even Arvind Kejriwal. इसका मतलब है मेरे आश्चर्य को जोड़ने के लिए रवीश कुमार ने अरविंद केजरीवाल को भी नहीं बख्शा, उनका नाम लिया और शो के दौरान कई बात, कई बार उनकी आलोचना की। पूरा कवरेज बहुत सटीक, सकारात्मक और मुख्य रूप से राहुल गांधी की नैतिक राजनीति पर केंद्रित था, यानी जो नैतिक जो दिन, दिनचर्या उनकी चल रही है, ये सब चीजें निकलकर सामने आ रही हैं। तो ये आप समझिए भारत जोड़ो यात्रा के बारे में रवीश कुमार ने क्या कहा है इसको लेकर पूरे देश में अब सवाल उठ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की नींद उड़ी हुई है, क्योंकि जो वो चाह रहे हैं कि पॉलिटिकल स्टैंड लेंगे राहुल गांधी, आ, कुछ और बोलेंगे, कुछ बोलेंगे तो उस मसले को उठा लेंगे। पूरा मीडिया गिद्ध की तरह उस पर नजर गड़ाया हुआ है कि राहुल गांधी कुछ बोले तो उसको उठा ले, लेकिन राहुल गांधी ने अपनी भाषा पर संयम बनाकर रखा है। वो कहीं भी ऐसी भाषा नहीं बोल रहे जो इनको जो है मीडिया ट्रायल करने का मौका मिल जाए। तो the live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबरें आप तक पहुंचती रहें। नमस्कार।
The live TV, सच सबसे आगे।